हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel anoop study में। आज जो है कि हम लोग शुरू कर रहे हैं चैप्टर नंबर जो है कि सैंतीस का। और हाँ, यदि वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर भी करें, क्योंकि जल्दी हम लोग जो है कि इस जो है कि जो भी आपका चल रहा है, जो आपका सिलेबस चल रहा है, उसको जल्दी समाप्त कर देंगे, क्योंकि मैथ जल्दी ही आपका कंप्लीट हो जाने वाला है, यानी कि हो जाएगा, हो जाने वाला नहीं है। ये आपका सैंतीस चैप्टर है, इसके बाद अड़तीस उनतालीस चलेगा। और जो है कि हम लोग पता है कि चालीस चैप्टर पहले ही कंप्लीट करा चुके हैं, सिर्फ उसमें एक और जो है क्वेश्चन जो बचा हुआ है उसका जो है कि अंतिम में सोल्यूशन कराया जाएगा। ये आपका सैंतीस क्वेश्चन है। और हाँ, अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो, और अपने दोस्तों में जो है शेयर जरूर कर दें। चलिए बात बहुत करते हैं हम लोग। यहाँ पर देखते हैं प्रश्न नंबर, चैप्टर नंबर आपका सैंतीस चलेगा। सैंतीस में आपको पढ़ने के लिए मिलेगा क्या, गोला है। क्या है, गोला। ये बहुत ही ईजी चैप्टर है, ठीक है। तो इसमें जो है कि लगभग आपके जो है कि ग्यारह क्वेश्चनों का सोल्यूशन कराया जाएगा। टोटल आपके जो है इस चैप्टर में आपके 22 क्वेश्चन हैं। इस वीडियो में 11 क्वेश्चन जो है सोल्यूशन कराए जाएंगे और अगले वीडियो में आपको 11 क्वेश्चनों का सोल्यूशन मिल जाएगा। ये टोटल 22 चैप्टर 22 प्रश्नों का सोल्यूशन जो है आपको दो वीडियो में दिया जाएगा, ठीक है। एक ही वीडियो में दे दिया जाता है, लेकिन आपका वीडियो बहुत लंबा हो जाता है। और हाँ, जब भी वीडियो आपका लंबा बनता है तभी आप जो है कि जब भी आपका वीडियो चलता है उसमें जो है कि आप लोग शामिल नहीं होते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा वीडियो लंबा हो जाने के बाद आप लोग जो है कि ज़्यादा आप लोग बोरिंग भी महसूस करने लगते हैं कि बहुत ज़्यादा जो है कि वीडियो लंबा हो गया है। इसलिए जो है कि हम लोग दो भागों में जो है कि इसको पढ़ेंगे, ठीक है। एक ही भाग में अपलोड कर दिया जाता है, लेकिन आप लोगों की परेशानी देख करके जो है कि हम जो है कि दो दो भागों में और लेकर चलेंगे इसे, क्योंकि ज़्यादा वीडियो हम लंबा अब नहीं बनाएंगे, ठीक है। क्योंकि आ, हम सब कुछ समझ चुके हैं आप लोग जो है कि किस लिए आप लोग जो है कि समय से जब भी वीडियो अपलोड की जाती है आप लोग जो है कि वहाँ पे शामिल नहीं हो पाते। वीडियो है ज़्यादा लंबा हो जाता है तो आप लोग जो है कि शामिल नहीं हो पाते हैं। चलिए कोई बात नहीं है, चलिए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर सैंतीस। ये गोला है, गोला में आपको आपको जो है कि स्क्रीन पर फार्मूले दिए जाएंगे, आप जो है कि उनका स्क्रीनशॉट करके याद रखेंगे फार्मूला, जो भी आपका फार्मूला है। गोला है, अर्ध गोला है, गोलीय कोश है, इसके बाद महत्वपूर्ण तथ्य हैं, सभी को आप लोग याद रखेंगे और उन्हीं के अनुसार जो है कि हम लोग प्रश्नों का सॉल्यूशन करेंगे। चलिए हम स्क्रीन पर इंडिकेट कर रहे हैं, आप जल्दी जल्दी जो है कि स्क्रीनशॉट करेंगे। तो देखिएगा इसमें जो है कि प्रश्न नंबर एक है और आप जो है कि स्क्रीनशॉट सभी प्रश्न जो है कि फार्मूलों का कर भी लिए होंगे। और हाँ, उन फार्मूलों को आप लोग याद रखेंगे कौन कौन सा फार्मूला आपका था, ठीक है। यानी कि सभी फार्मूले का लगभग यहाँ पर उपयोग होने वाला है। कह रहे कि प्रश्न नंबर एक, एक गोले का संपूर्ण पृष्ठ छत्तीस पाई वर्ग सेमी है, इसका आयतन क्या होगा। देखिए सबसे पहले हम लोग आयतन निकालने के लिए हम लोग यदि त्रिज्या पता हो तो आसानी से आयतन निकाल सकते हैं, लेकिन गोले का जो है कि संपूर्ण पृष्ठ दिया हुआ है तो पता यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ पहले प्रश्न नंबर कितना है, एक, ठीक है। प्रश्न नंबर एक है आपका, इसमें कह रहे हैं कि एक गोला है जिसका संपूर्ण पृष्ठ, यानी कि संपूर्ण पृष्ठ दिया हुआ है आपका, दे रखा है कि संपूर्ण पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ जो है आपका कितना है, छत्तीस पाई है, कोई बात नहीं। और संपूर्ण पृष्ठ बराबर फार्मूला आपका क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर बराबर क्या, छत्तीस पाई। यहाँ से पाई से पाई क्या हुआ, कट गया, आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा चार नवा छत्तीस, नौ हो गया, आर बराबर हो जाएगा कितना, तीन। त्रिज्या तीन सेंटीमीटर की मिल गई कि नहीं मिल गई। इसके बाद करेगी आयतन, क्या निकालना है आपको, आयतन। तो यहाँ पर हम लोग का हो जाएगा आयतन बराबर आपका हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों चार बटा में तीन पाई आर क्यू. गोले का आयतन है चार बटा में तीन, पाई का मान वैसे ही रहने दीजिए, आर क्यू कितना है, आर का मान तीन है, तीन का क्यू करेंगे तीन तिली के ना तिरी कितना सत्ताईस, तीन नवा कितना सत्ताईस, नौ चौको कितना छत्तीस पाई। यानी कि जो आयतन है मेरे प्यारे दोस्तों आपका हुआ छत्तीस पाई। और हम लोग जानते हैं कि आयतन जो है आपका घन क्यू में होता है ना, यानी कि छत्तीस पाई घन सेंटीमीटर। तो फ्रेंड्स उम्मीद होगी कि बिल्कुल आपको समझ में आ गया है कि इस तरह से मैं सोल्यूशन आपको करा दिया हूँ, ठीक है। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ कि क्वेश्चन नंबर दो का सोल्यूशन कैसे करेंगे, ठीक है। देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दो का भी सोल्यूशन। और ऑप्शन क्या सही था भाई, ऑप्शन जो है कि आपका बी करेक्ट है, याद रखेंगे। ऑप्शन क्या है, बी आपका करेक्ट है। देखते हैं प्रश्न नंबर दो को कि प्रश्न नंबर दो का सोल्यूशन कैसे करेंगे। देखिए देखिए क्वेश्चन नंबर दो है, कह रहा है कि धातु की एक खोखली गेंद का बाहरी व्यास छह सेंटीमीटर है तथा उसकी मोटाई, मोटाई, मोटाई जो है एक बटा में दो सेंटीमीटर है। इस गेंद का आयतन पाई का मान आपका दिया है, यानी कि आयतन आपको फाइंड करना है और पाई का मान दिया है बाईस बटा में कितना सात। देखिए ये आपका एक गेंद है, ठीक है, यहाँ पर दिख रहा होगा ये आपका गेंद है, ये आपका कोई गेंद है, ठीक है, गेंद आप सही से बना लेंगे कोई बात नहीं। ये आपका कोई गेंद है जिसमें से कह रहा है कि इसका जो बाहरी व्यास है, बाहरी जो पूरा व्यास यानी कि यहाँ से यहाँ तक जो व्यास है आपका कितने का है, छह का है। यहाँ से यहाँ तक जो बाहरी व्यास है कितने का है, छह का। लेकिन त्रिज्या की बात करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों तो यहाँ से यहाँ तक त्रिज्या होगी कि नहीं होगी, और त्रिज्या कितने की हो जाएगी, यहाँ से यहाँ तक तीन की होगी कि नहीं होगी। लेकिन ये जो आपकी बड़ी वाली त्रिज्या है यानी कि बाहरी जो त्रिज्या है इसको हम लोग कैपिटल आर बोलते हैं, तो कैपिटल आर बराबर तीन मिल गया। लेकिन इसमें दे रखा है कि ये जो यहाँ से यहाँ तक ये जो मोटाई है गेंद की, ये क्या है मोटाई, एक बटा में कितने की है, दो की। ध्यान दीजिएगा जो अंदर वाली त्रिज्या है यहाँ से यहाँ तक जो छोटा वाला एक गोला है इसको स्मॉल are बोलते हैं, इसी को हम लोग पहले फाइंड कर लें। तो स्मॉल are हम लोग को फाइंड करना है कितना होगा जरा समझिएगा, ये पूरे में आर यानी कि पूरा ये त्रिज्या आर है यानी कि तीन है, तीन में से ये मोटाई यदि घटा दे तो ये पता चल जाएगा इतने स्मॉल त्रिज्या यानी एक बटा में कितना दो, तो दो तिहाई छः, छः में से एक घटेगा तो यानी कि पाँच बटा में कितना दो, यानी कि ये हो गया पाँच बटा में कितने का दो का। उम्मीद होगी फ्रेंड बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा अच्छी तरह से। इसके बाद कह रहे हैं कि गेंद का आयतन, तो यहाँ पर अब हम फार्मूला रखेंगे, गेंद का आयतन बराबर चार बटा में तीन पाई कोष्टक में कैपिटल आर स्क्वायर माइनस क्या स्मॉल आर स्क्वायर। ठीक है फ्रेंड्स, यहां से आ जाइए चार बटा में तीन, पाई का मान पुट कर दीजिए, बाईस बटा में सात होगा, कैपिटल आर कितना है तीन, तो ये सॉरी ये क्यू है, ठीक है कितना है क्यू, तो थ्री यानी कैपिटल आर थ्री है तो थ्री का क्यू करेंगे तीन सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है, माइनस आर पाँच बटा में दो है, पाँच बटा में दो का घात तीन है, क्यू करेंगे तो एक सौ पच्चीस बटा में कितना हो जाएगा आठ होगा कि नहीं होगा, और यहाँ से हम लोग का हो जाएगा ये, ये आपका हो जाएगा, गुणा कर देंगे तो अठासी बटा में तीन गुणे साते रहने दीजिए इसको गुणे, इसका इसमें गुणा करके इसको यदि घटाते हैं तो आपका टोटल हो जाएगा इक्यानवे बटा में कितना हो जाएगा आठ हो जाएगा, और ये सात से कटा देंगे तो आपका ये तेरह हो जाएगा, आठ से कटाएंगे तो ये आपका ग्यारह हो जाएगा, और ग्यारह से तेरह में गुणा करेंगे तो ग्यारह तीन तैंतीस को तीन हुआ, हासिल तीन हुआ, ग्यारह में एक ग्यारह, ग्यारह और क्या चौदह, यानी कि एक सौ तिरालीस हुआ, बाटा में क्या बच गया तीन, और एक सौ तिरालीस को यदि तीन से डिवाइड करते हैं तो आपका होगा सैंतालीस सही दो बटा में कितना तीन। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद होगी बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा, कोई भी इसमें दिक्कत नहीं रहा होगा, यानी कि सेंटीमीटर क्या क्यूब, यानी कि आपका जो है कि सैंतालीस सही दो बटा में तीन, सैंतालीस सही दो बटा में तीन, यानी कि ऑप्शन की बात कर ले तो सैंतालीस सही दो बटा में तीन, ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर क्या है डी आपका करेक्ट है। ये रहा आपका क्या आंसर। उम्मीद होगी कि ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लग रहा, लग रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते रहिए। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन का सोल्यूशन हम लोग फटाफट कैसे करते हैं भाई, चलिए देखिए यहाँ पर समझने की बात है आपको, करेंगे किसी गोले तथा अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठ के पृष्ठ में अनुपात कितना होगा, संपूर्ण पृष्ठ में अनुपात कितना होगा तो आपको पता होगा ना। चलिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। देखिए एक आपका ये गोला है, इसकी भी त्रिज्या कितनी होगी आर ए होगी, और ये आपका यहाँ पर एक अर्ध गोला है, इसकी भी त्रिज्या कितनी है आर ए है। ठीक है, अब ये दोनों की त्रिज्या क्या होगी आर होगी, लेकिन इसमें ये कह रहा है कि इनका अनुपात आप बताइए कितना आपका अनुपात होगा। तो गोले के लिए आपका होता है फोर पाई आर स्क्वायर होता है, लेकिन अर्ध गोले के लिए होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. ठीक है, तो यहाँ पर समझने की बात है, यहाँ पर अनुपात हम लोग निकालेंगे डायरेक्ट मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है। तो अनुपात बराबर हो जाएगा गोले का आयतन फोर पाई आर स्क्वायर होता है, अर्ध गोले का आयतन थ्री पाई आर स्क्वायर होता है, ये दोनों कट जाएगा, चार बटा में तीन हुआ, अनुपात में लिखते हैं तो चार संबंध कितना हुआ, तीन। यानी कि हम लोग फ्रेंड्स ऑप्शन की हम लोग बात कर लें जरा, तो ऑप्शन आपका हो जाएगा चार संबंध तीन, यानी कि चार संबंध कितने का, तीन का हम लोग का ऑप्शन होगा। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट मिल रहा है, ये बिल्कुल आपको समझ में आ भी गया होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है। ये रहा आपका क्या आंसर, ठीक है, चार संबंध तीन। ये संपूर्ण पृष्ठ का है कि नहीं है, यानी कि ये गोले का, गोले का संपूर्ण पृष्ठ है और ये क्या है, अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठ। ये पूछ रहा है संपूर्ण पृष्ठ में अनुपात, तो कितना हुआ, चार संबंधे तीन का। उम्मीद होगी फ्रेंड्स ये बिल्कुल आपको क्लियर हो गया है। चलिए बहुत बढ़िया, बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार समझते हैं कि इसका सोल्यूशन हम लोग कैसे करेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर चार की जो है कि क्वेश्चन नंबर चार का सोल्यूशन करके देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चार में आपको कुछ नहीं करना है, जितना गुना हो रहा है उसका क्यों निकाल दीजिए। क्यों क्यों निकालेंगे जरा ये समझिए, क्यों इसलिए निकालेंगे क्योंकि आपका आर का क्यू होता है ना, उसके जो आयतन होते हैं क्यू में होता है ना आयतन, तो जितना आपका गुना हो रहा है ना उसका बस क्यू निकाल दीजिए, तो आठ का क्यू करेंगे तो आपको कितना होगा, दो होगा, यानी कि दो गुना जो है त्रिज्या आपकी होगी, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर जो है आपका बी करेक्ट होगा। ऑप्शन ये इसमें याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका क्या है, करेक्ट होगा। यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट होगा, दो गुना। क्वेश्चन नंबर चार का ऑप्शन नंबर बी दो गुना होगा, ठीक है। क्योंकि देखिए मैं बता दे रहा हूँ दोनों का जब आयतन सेम होगा कि नहीं होगा, तो आयतन सेम होगा, ठीक है, तो आपका जो है कि पाई से पाई कट जाएगा, जो आयतन का मान है वो भी आपका लगभग सेम कट जाएगा, सिर्फ बचेगा क्या, आठ बचेगा और आर वन बचेगा, आर वन या एक का are to मान सकते हैं, ठीक है। और आर का मान निकालेंगे तो ये घात आर का जो भी आपका क्यू होगा वो हटेगा तो उसका क्यू निकल जाएगा आठ का, यानी कि आठ का जो है घनमूल निकालेंगे तो आठ का घनमूल कितना हो जाएगा, दो, ठीक है। ये तो आपका बहुत सिंपल है, आपको समझ में आ जाएगा खुद ही, ठीक है, आप सोल्यूशन कर सकते हैं। चलिए ऑप्शन भी याद रखेंगे, यानी कि जब आठ गुना हो रहा है त्रिज्या आपकी क्या हो जाएगी, दो गुनी होगी, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। कि क्वेश्चन नंबर जो है कि फाइव का सोल्यूशन क्या है जरा समझिएगा। करे गोले का आयतन दिया है अड़तालीस इक्यावन, ठीक है, आयतन इसका दे दिया है, और करे वक्र पृष्ठ, यानी कि वक्र पृष्ठ पता है ना फोर पाई आर स्क्वायर, यहाँ मैं लिख देता हूँ वक्र पृष्ठ फोर पाई आर क्या स्क्वायर होता है और आयतन होता है चार बटा में तीन पाई आर क्या क्यू, ये आपका आयतन है और ये क्या है वक्र पृष्ठ, वक्र पृष्ठ, ठीक है। फार्मूला याद हो तो आसानी से आप लोग सोल्यूशन कर सकते हैं। उम्मीद है ये समझ में आ रहा होगा। चलिए हम लोग बढ़ते हैं सोल्यूशन की तरफ, देखते हैं कि सोल्यूशन आपका कितना होगा, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए यहाँ पर हम लोग देखते हैं सोल्यूशन क्वेश्चन नंबर कितने का, फाइव का। देखिए क्या है, देखिए यहाँ पर समझिएगा, कह रहे कि आ, एक गोले का आयतन, तो आयतन आपका क्या होता है, आयतन किसका, गोले का है ना, यहाँ पर लिख लीजिएगा गोले का, ठीक है, गोले का आयतन बराबर आपका दिया हुआ है चार हजार आठ सौ इक्यावन, ठीक है। तो गोले का आयतन क्या होता है, यहाँ पर देख लीजिए लिख भी दिया हूँ, चार बटा में तीन पाई आर क्यूब होता है बराबर चार हजार आठ सौ कितना इक्यावन, ठीक है। यहाँ पे समझ में आ रहा है। अब यहाँ से मल्टीप्लाई करा दीजिए, नहीं तो आर क्यू बराबर हो जाएगा, देखिए इसका हर एक मान का तिर्यक मल्टीप्लाई करा दीजिए, पहले समझिए एक से इसमें होगा तो ये फोर पाई, विस्तार से मैं समझा दे रहा हूँ क्यों, तीन से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो चार चार हज़ार आठ सौ इक्यावन गुणे कितना तीन, और यहाँ से आर क्यू बराबर हो जाएगा चार हज़ार आठ सौ इक्यावन गुणे तीन और बाटा में आपका हो जाएगा फोर पाई, ठीक है। यहाँ पर आर क्यू बराबर हो जाएगा चार हज़ार आठ सौ इक्यावन गुणे तीन बाटा में चार गुणे पाई का मान बाईस बटा में कितना सात, अभी भिन्न पलटेगी तो सात ऊपर चला जाएगा, यानी कि बाईस यह हो जाएगा चार गुणे बाईस गुणे क्या सात, ठीक है। यहाँ से आपका हो जाएगा आर क्यू बराबर हो जाएगा, कटा दीजिए, यहाँ पे कट रहा है तो ग्यारह से कटा दीजिए, यानी कि ग्यारह दूनी के बाईस हो जाएगा, ग्यारह चौक चौवालीस हो जाएगा, ग्यारह चौक चौवालीस हो जाएगा और ग्यारह एकम ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। और सात तरीके इक्कीस यानी कि चार सौ इकतालीस गुणे क्या हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा, बाटा में चार दूनी कितना आठ, तो यहाँ से आर बराबर हो जाएगा अंडर रूट में, यानी क्यू निकल निकल रहा है इकतालीस को हम लोग लिख सकते हैं इक्कीस गुणे क्या इक्कीस, ये आपका क्या है इक्कीस, क्योंकि इक्कीस से इक्कीस में गुणा करेंगे तो चार सौ इकतालीस होगा। और आठ को क्या लिख सकते हैं दो गुणे दो गुणे दो, और तीन तीन का क्या लगा दीजिए जोड़ा लगा दीजिए, तो यह हो जाएगा इक्कीस बटा में कितना दो, यानी कि आपका आर जो निकल गया इक्कीस बटा में कितना हुआ दो। उम्मीद होगी फ्रेंड्स ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले तरह अगले टॉपिक की तरफ। ये क्या है, अगला है आपका क्या वक्र पृष्ठ फाइंड करना है, तो यह होता है फोर गुणे पाई का मान बाईस बटा में सात गुणे त्रिज्या की बात कर लें तो इक्कीस गुणे इक्कीस, इक्कीस गुणे क्या इक्कीस, यानी इक्कीस बटा में दो गुणे इक्कीस बटा में दो, त्रिज्या आपकी फाइंड हुई इक्कीस बटा में दो। आगे बढ़ते हैं, सात तिरी के इक्कीस ये हो जाएगा ग्यारह हो जाएगा, ये आपका दो हो जाएगा, ग्यारह दूनी के बाईस हो जाएगा गुणे तीन हो जाएगा गुणे क्या इक्कीस, ये हो जाएगा तीन दूनी के छः हो जाएगा, तीन दूनी कितना छः गुणे क्या इक्कीस, गुणा कर दीजिए यहाँ पे, यहाँ पे गुणा कर दीजिए, मल्टीप्लाई करेंगे तो यह हो जाएगा तेरह सौ छियासी सेंटीमीटर क्या स्क्वायर, ठीक है, तेरह सौ छियासी सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि ऑप्शन की बात कर लें तो हम लोग को ऑप्शन नंबर बी करेक्ट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर क्या है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है फ्रेंड्स। उम्मीद होगी कि बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि बहुत ही सिंपल ये क्वेश्चन चल रहे हैं सब। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं। यहाँ पर मल्टीप्लाई आप चेक कर लेंगे कहीं गलत ना हो, ठीक है, डिवाइड भी आप लोग ये चेक कर लेंगे, गलत गलत भी हो सकता है, ठीक है।
ये आपका क्वेश्चन नंबर जो है कि फाइव रहा। चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ कि क्वेश्चन नंबर छः का देखते हैं कि सोल्यूशन कैसे करते हैं क्वेश्चन नंबर छः का सोल्यूशन। देखते हैं, देखिए जो है क्वेश्चन नंबर छः क्या कहता है, जरा ध्यान से आप लोग समझिएगा। कह रहा है कि एक अर्ध सॉरी अर्ध गोले का आयतन 18 पाई घन सेमी है। एक जो है अर्ध गोले का आयतन जो है 18 पाई घन सेमी है। तो अर्ध गोले का आयतन क्या होता है, फार्मूला दो बटा में तीन पाई आर क्यू होता है कि नहीं होता है, ठीक है। ये फार्मूला आपको पता होगा कि अर्ध गोले के आयतन के लिए होता है दो बटा में तीन पाई आर क्यू. इसके बाद ये कह रहे हैं कि आयतन जो है कि 18 घन सेंटीमीटर दिया है, तो इसकी त्रिज्या बहुत ही सिंपल है, तो यहाँ पर लिख लेंगे अर्ध, हाँ ठीक है, अर्ध गोले का आयतन दिया है कितना आपका, दिया हुआ है 18 पाई, 18 पाई दिया हुआ है, ठीक है। दो बटा में तीन पाई आर क्यू बराबर यह हो जाएगा 18 पाई, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, दो नवा अठारह हो जाएगा, आर क्यू बराबर हो जाएगा नौ तिरी सत्ताईस हो जाएगा, यहाँ से आर बराबर हो जाएगा सत्ताईस का घनमूल निकाल दे कितना तीन, त्रिज्या कितने की हो जाएगी मेरे प्यारे दोस्तों, त्रिज्या आपके तीन की हो गई। उम्मीद होगी समझ में आ गया होगा। और ऑप्शन की बात कर लें तो ऑप्शन नंबर आपका ए करेक्ट है, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या है, ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर छः का ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं इसी तरह से क्वेश्चन नंबर सात की तरफ कि क्वेश्चन नंबर सात का सोल्यूशन हम लोग कैसे करते हैं, जरा देखते रहिए क्वेश्चन नंबर सात को भी, ठीक है। तो ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर छः का सोल्यूशन। बढ़िए क्वेश्चन नंबर सात की तरफ, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, पहले तो आपको घन का आयतन पता होना चाहिए, गोले का आयतन पता होना चाहिए। तो गोले का आयतन पता है ना, चार बटा में तीन होता है, पाई आर क्यू होता है, या घन का आयतन क्या, एक्स का क्या, क्यू, ठीक है। समझ में आ रहा है, बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह क्या रहा आखिर में क्वेश्चन, करें एक घन तथा तथा उसी के अंदर बने एक गोले के आयतनों का अनुपात क्या होगा यदि गोले का गोला घन की भुजा को छूता है। ध्यान दीजिए क्या क्या कह रहा है, ठीक है। घन की भुजा क्या करता है, छूता है। तो ये कह रहा है कि घन की भुजा को छूता है, हाँ बस उतना ही दिया, हम कहीं और लिखा है। तो यहाँ पर देखिए मैं एक घन बना दे रहा हूँ और समझने के लिए सिर्फ मैं बना रहा हूँ, ठीक है। यह आपका कोई क्या है, घन। देखिए मुझे तो चित्र बनाना नहीं आता, लेकिन लगभग मैं बना लेता हूँ, ठीक है।
ये घन दिख रहा है आपको, ठीक है, आप लोग सही से बना लें, कोई बात नहीं, सिर्फ आपको समझना है। तो ये कह रहा है कि इसमें एक गोला बनाया जा रहा है, इसमें क्या बना रहा है, गोला, जो एक भुजा, इन भुजाओं को स्पर्श करता है। ध्यान दीजिएगा, इसमें मैं एक गोला बना दे रहा हूँ, ठीक है, जो तीनों भुजाओं को स्पर्श करता है भाई, किसको, तीनों भुजाओं को। तो ये लगभग आपका यहाँ से ऐसे, ठीक है, लगभग ऐसे बना लीजिए सही से, ठीक है, आप लोग सही से बना लेंगे भाई। चलिए छोड़िए चित्र से नहीं, ठीक है, यहाँ पर चित्र नहीं बन पा रहा है, कोई बात नहीं। तो ये बस समझिए ना कि जो आपका गोले का व्यास होगा ना, घन की एक भुजा होगी। गोले का व्यास जो है घन की क्या भुजा, समझिएगा, गोले का व्यास जो व्यास होगा वह घन की भुजा के बराबर होगा। तो व्यास कितने का होगा, एक्स का, क्योंकि जब घन की भुजा को जब गोला स्पर्श कर रहा है बनाने पे, तो वह जो है कि वही काम, यानी घन की जो भुजा होगी उसके व्यास का काम करेगा, ठीक है। तो गोले का व्यास आपका व्यास डी बराबर आपका एक्स हो जाएगा। आ घन की भुजा जो होगी ना, घन की क्या भुजा आपकी कितनी, एक्स, क्योंकि घन की भुजा जब एक्स मानेंगे तभी तो गोले की भुजा एक्स, या घन की भुजा यदि ये मानते हैं तो गोले की भुजा क्या हो जाएगी, ए, गोले का व्यास क्या हो जाएगा, ए। इतना समझिए। तो गोले का जब व्यास ए होगा या गोले का व्यास एक्स होगा तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, त्रिज्या आर बराबर हो जाएगी एक्स बाई क्या टू, क्योंकि त्रिज्या व्यास की आधी होती है ना, ठीक है। तो इसके बाद कह रहा है क्या, आयतनों का अनुपात ना, किसका, आयतनों का अनुपात पूछ रहा है, तो यहाँ पर अनुपात निकालेंगे। तो अनुपात, अनुपात बराबर हो, अनुपात बराबर हो जाएगा घन का आयतन बटा में क्या, गोले का आयतन, ठीक है। तो घन का आयतन भुजा का क्यू होता है, तो भुजा एक्स के, तो एक्स का क्यू हो जाएगा बटा में गोले का आयतन चार बटा में तीन पाई आर, सॉरी चार बटा में तीन पाई आर क्यू होता है, लेकिन आर, आर की जगह पर क्या है, एक्स बटा में दो, इसका एक्स बटा में दो, इसका घात कितना लगाएंगे, तीन। उम्मीद होगी फ्रेंड्स बिल्कुल आपको समझ में आ रहा होगा। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जो भी आपका इसमें ध्यान दीजिएगा, जो भी आपका आंसर दिया हुआ है पाई में दिया है, तो पाई को हम लोग चेंजिंग नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा एक्स क्यू बटा में चार पाई, और ये तीन है ना, चलिए इसको रहने दीजिए, तीन गुणे ये आपका हो जाएगा एक्स क्यू बटा में क्या, दो दूनी के चार, दूनी के आठ, ठीक है। अब यहाँ से ये हो जाएगा चार एकम चार हुआ, चार दूनी के आठ हुआ, एक्स क्यूब से एक्स क्यूब कट गया। अब ये देखिए तीन दूनी क्या अच्छा, ये छः ऊपर चला जाएगा, यानी कि छः बटा में कितना हो जाएगा सिर्फ पाई, या हम लोग इसी को लिख सकते हैं अनुपात में छः संबंध है क्या पाई। कितना हुआ? छह संबंध है आपका मिला है पाई, ठीक है, कितना? छह संबंध पाई हुआ। ऑप्शन की हम लोग बात कर लें जरा, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट मिल रहा है, छह संबंध है पाई। ये यहाँ पर समझ में आ गया होगा, ग्राफ यदि बन जाता है तो आसानी से और समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये इतना बस समझिए ना कि जो ग्राफ बना हुआ है, जो ग्राफ जैसे कर रहा है बनाने के लिए, वो जो आपका व्यास होगा, वृत्त का जो व्यास होगा भुजा के बराबर होगा, ऐसे समझ लीजिए, ठीक है। यानी जो घन की, घन का जो है कि आपकी भुजा है, वही जो है कि वृत्त का व्यास का काम करेगा, ठीक है। उम्मीद होगी अब तो समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, ये आपका क्वेश्चन नंबर सात रहा। हम लोग बढ़ते हैं अब क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। ये क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं कि आठ का भी सोल्यूशन हम लोग कैसे करेंगे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर आठ, चलिए हम लोग बात कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ करें कि छह सेमी त्रिज्या के एक ठोस गोले को पिघलाकर 0.1 सेमी त्रिज्या का तार खींचा गया है। तार तो बेलनाकार ही होता है, तार की लंबाई होगी। देखिए यहाँ पर कह रहे हैं कि एक जो है आपका गोला है जो कितने की है, कितने का है, छह सेमी का है, और इसके बाद ये एक तार बनाया जा रहा है, खींच कर एक क्या बनाया जा रहा है, तार। तो ये आपका तार हो गया, और ये कह रहे हैं कि तार जो बनाया जा रहा है इसकी जो त्रिज्या है आपकी 0.1 की है। तो ये कह रहे हैं कि इसकी तार की लंबाई ऊंचाई जो है आपकी कितनी होगी। तो फ्रेंड्स देखिएगा, जितना आयतन इस गोले का होगा उतना ही आयतन जो है किसका होगा, तार का ही होगा, क्योंकि गोले को ही पिघलाकर क्या बनाया जा रहा है, तार बनाया जा रहा है। तो इसका मतलब कि दोनों का आयतन आपका क्या होगा, सेम होगा। चलिए तो हम लोग सोल्यूशन करके देखते हैं। यहाँ पर बेलन का आयतन लिख लेते हैं हम लोग भाई, बेल, हाँ बेलन का आयतन बराबर, सॉरी ये पहले गोला लिखिए, गोले का आयतन जो होगा यही बराबर होगा किसके, बेलन के आयतन। या पहले बेलन भी लिख सकते हैं, कोई बात नहीं है, बेलन का आयतन, ठीक, क्योंकि दोनों आयतन आपके बराबर होंगे, क्योंकि इसी के इसी आयतन को जो है पिघला करके तार बनाया जा रहा है, तो तार का भी आयतन दोनों सेम होगा। तो बेलन का आयतन आपको पता है कितना होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। ये गोला है ना, गोले का आयतन कितना होता है, चार बटा में, सॉरी चार बटा में तीन पाई आर क्यू होता है। बेलन का आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। इतना समझ में आया? मान रखिए पाई से पाई कट जाएगा, यहाँ पर देखिएगा चार बटा में तीन हुआ, त्रिज्या गोले की त्रिज्या छह है ना, तो छह का स्क्वायर करेंगे तो आपका हो जाएगा छह गुणे छह गुणे छह, आर की जगह पर छह रखेंगे, घात तीन करेंगे, बराबर ये आर का मान कितना है भाई, जीरो दशमलव वन है ना, जीरो दशमलव वन का क्या स्क्वायर इंटू क्या हाइट, ठीक है, कटा दीजिए, तीन दूनी के छः हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा चार दूनी के आठ हो जाएगा, छः छः के छत्तीस हुआ बराबर, इसका स्क्वायर करें जीरो पॉइंट जीरो वन हो जाएगा इंटू क्या एच हो जाएगा। एच का ये गुणांक इतना है ना, तो गुणांक हटाएंगे तो इसका बटा लगेगा कि नहीं लगेगा, तो यहाँ से आपका हो जाएगा एच बराबर हो जाएगा, टोटल इसका बटा लगा दीजिए, तो मल्टीप्लाई भी कर देंगे तो आपका हो जाएगा आठ छः का अड़तालीस को आठ हुआ हासिल चार हुआ, आठ तरीके चौबीस हुआ, चौबीस चार कितना हुआ अट्ठाईस, और बाटा में आपका हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो वन, ठीक है। यहाँ से जो है पॉइंट हटाने के लिए सौ से नीचे गुणा सौ से ऊपर, क्यों सौ से हो रहा है भाई, क्योंकि दशमलव दो अंक पर है तो एक पर दो जीरो बढ़ा करके ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करना है आपको, तो इसको एक ही बार पलट देते हैं, एच बराबर आपका हो जाएगा, मल्टीप्लाई करा देंगे तो ये आपका हो जाएगा अट्ठाईस दो सौ अट्ठाईस दो सौ अट्ठासी डबल जीरो, ठीक है, यानी कि अट्ठाईस हज़ार आठ सौ हो जाएगा। और ये सौ से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे सिर्फ आपका हर कितना हो जाएगा एक, और एक को छोड़ दिए, एक नहीं रखेंगे तभी आपका एक माना जाएगा, ठीक है। ये आपका किसमें है, सेंटीमीटर में, लेकिन जो भी हम लोगों का आंसर दिया हुआ है वह मीटर में है, तो यहाँ पर h बराबर हो जाएगा, हम जानते हैं कि 100 सेंटीमीटर में आपका एक मीटर होता है, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा अट्ठाईस हज़ार आठ सौ सेंटीमीटर में जो है कि 100 से भाग दे देंगे तो आपका किसमें बदल गया, मीटर में, यानी कि हाइट जो है आपकी हो गई दो सौ अट्ठासी मीटर, क्योंकि ऑप्शन मीटर में दिया है तो हम मीटर में चेंज कर लेंगे, और यदि सेंटीमीटर में दिया होता तो सेंटीमीटर में आपका आंसर सही होता। और क्वेश्चन नंबर आठ का जो है कि हम लोग ऑप्शन की बात कर लें मेरे प्यारे दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट मिल रहा है, ऑप्शन नंबर क्या है बी आपका करेक्ट है। उम्मीद होगी कि ये बिल्कुल आपको यहाँ तक कंप्लीट जो है कि हो गया है, किस तरह सोल्यूशन कराया जा रहा है, सेम प्रोसेस आपका चल रहा है, सिर्फ फार्मूले पे हम लोग सोल्यूशन कर रहे हैं। चलिए वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते रहिएगा। चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ का सोल्यूशन देखते हैं कि आपका जो है कैसे किया जाएगा, ठीक है। ये आठ तो है ही है ना, क्वेश्चन नंबर किसका, नौ का सोल्यूशन देखिए भाई, क्वेश्चन नंबर नौ का सोल्यूशन कैसे किया जाएगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर नौ है, करें कि शीशे के गोली कोश का बाह्य व्यास, ठीक है, अठारह सेंटीमीटर है, उसे पिघलाकर आठ सेमी ऊंचाई का लंबवृत्तीय बेलन बनाया गया है जिसका व्यास बारह सेंटीमीटर का है, कोई बात नहीं। कोश का आंतरिक व्यास सेमी में होगा, ठीक है। ये देखिए गोली कोश आपका ये बना हुआ है, ठीक है, ये कोई गोली कोष है, ठीक है ना। इसका जो दे रहा है कि ये जो आपका बाहरी व्यास है, ये टोटल बाहरी व्यास यहाँ से यहाँ तक समझ सकते हैं ऐसे, ठीक है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक टोटल कितने का है आपका, 18 सेंटीमीटर का है। तो बाहरी व्यास 18 सेंटीमीटर का है। तो फ्रेंड्स यदि हम त्रिज्या की बात कर लें, ये बाहरी त्रिज्या की बात कर लें तो आपका कितना का होगा, नौ का होगा कि नहीं, यानी कैपिटल आर, बाहरी त्रिज्या को हम लोग कैपिटल आर, आर बोलते हैं, तो कैपिटल आर आपका नौ का हुआ कि नहीं हुआ। लेकिन ये पूछ रहा है कि जो आंतरिक त्रिज्या है, ये यहाँ से यहाँ तक जो त्रिज्या है, इसकी जो त्रिज्या है, इसकी त्रिज्या स्मॉल are मानते हैं ना, तो इसी को हम लोग फाइंड करना है। इसके बाद क्या दिया है देखिए, इसको पिघलाकर जो है आठ सेमी ऊंचाई का एक, अब इसको पिघला दिया जा रहा है, इसको मैं पिघला कर एक बेलन बना दे रहा हूँ, इसको भी ऐसे पिघला दिया गया और इसको बना दिया क्या, बेलन बना दिया गया है यहाँ से। और इसकी बेलन की हाइट जो है कितनी है, आठ मीटर की बेलन की हाइट है, आठ मीटर ऊंचे बेलन लंबवृत्तीय बेलन आकार बनाया गया है जिसका व्यास बारह, और ये देखिए इसका व्यास जो है कितने का है, बारह का व्यास है, तो त्रिज्या कितने का हो जाएगा, छह का होगा कि नहीं होगा। उम्मीद होगी कि ये आपको समझ में आ रहा है, ठीक है। चलिए तो अब ये दोनों का देखिए, इस इस कोष का जितना आयतन होगा, गोली कोष का जितना आयतन होगा उतना इस बेलन का आयतन होगा, क्योंकि गोली कोष को ही पिघला करके बेलन बनाया गया है। सेम प्रोसेस आपका जो अभी चला हुआ है पिछले वाला, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे गोलीय कोष का आयतन, ठीक है, आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, बराबर बेलन का आयतन, ठीक है। तो गोली कोष का आयतन क्या होता है, चार बटा में तीन होता है, पाई कोष्टक में capital R square minus small R sorry Q होता है, कैपिटल आर क्यू माइनस क्या स्मॉल आर क्यू बराबर बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर क्या एच। बस कुछ नहीं, त्रिज्या आर पता ही है, आर ये त्रिज्या छह की है, हाइट ये कितने की है, आठ की, बस इसमें रख दीजिए, पाई से पाई क्या होगा, कट जाएगा, चार बटा में तीन हुआ, आर कैपिटल आर कितना है, नौ का Q minus small R Q equal to small R बेलन के लिए कितना है, छह है, स्क्वायर करेंगे तो दो बार गुणा हो जाएगा, हाइट कितने की है, आठ की। उम्मीद होगी फ्रेंड्स ये बिल्कुल आपको इतना समझ में आ रहा होगा। चार से डिवाइड कर देंगे तो चार दूनी के आठ हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर न है ना, तो न का स्क्वायर हम लोग करते हैं तो आपका होता है सात सौ उनतीस माइनस क्या आर का क्यू हो जाएगा, न का स्क्वायर सात सौ उनतीस माइनस आर का क्यू। और तीन से इसमें मल्टीप्लाई करा रहा हूँ तो छः छः के छत्तीस हो जाएगा और गुणे दो हो जाएगा और गुणे या तीन से भी मल्टीप्लाई किया जा रहा है। उम्मीद होगी ये समझ में आ रहा होगा फ्रेंड्स। यहाँ पर देखिए माइनस आर क्यू बराबर हो जाएगा, इनका मल्टीप्लाई करा देंगे तो आपका दो सौ सोलह हो जाएगा अरे भाई तीन दूनी के छः हुआ, छः छः के छत्तीस को छः हुआ, हासिल छः हुआ, छत्री अठारह और छतरी अठा छत्तीस को छः हुआ, हासिल तीन हुआ, छत्री अठारह तीन इक्कीस होगा, दो सौ सोलह हो गया। ये आपका इधर प्लस में है, इधर जाएगा तो माइनस सात सौ कितना हो जाएगा, उनतीस। एक बार यहाँ से हम लोग ले लेते हैं, माइनस आर क्यू बराबर हो जाएगा सात सौ उनतीस में से दो सौ सोलह घटा दीजिए तो आपका हो जाएगा माइनस पाँच सौ कितना, तेरह। ठीक है फ्रेंड्स, उम्मीद होगी कि इतना समझ में आ रहा है। माइनस आपका हो गया पाँच सौ तेरह, दोनों तरफ माइनस है तो माइनस माइनस क्या होगा, कट जाएगा, तो आर बराबर ये घात तीन हटाएंगे तो ये अंडर रूट लगेगा, लेकिन तीन है तो करणी के अंदर तीन रहेगा, बाहर हो जाएगा पाँच, यानी पाँच सौ तेरह। ऐसे जब घनमूल निकालते हैं तो आप करणी के अंदर तीन रखेंगे, ये इंडिकेट करता है कि आपको घनमूल निकालना है, और सिर्फ करणी यदि लगी रहती है तो वर्गमूल कहता है। यदि चरचर का जोड़ा बना, चरमूल जिसे बोल सकते हैं, ठीक है, वो बनाना होगा तो यहाँ पर चार होना चाहिए, ठीक है ना। तो आर बराबर हो जाएगा, इसका घनमूल निकालेंगे तो आपका हो जाएगा तीन, अंडर रूट में इसके अंदर तीन रहना चाहिए, पता रहता है कि ये घनमूल निकाला, इसको नहीं लिखेंगे ना तो पता चलेगा कि वर्गमूल है, ठीक है, इसलिए इसको लिखा जाता है। तो आर इतना हुआ, तो ये कह रहे हैं कि आंतरिक व्यास निकाल दीजिए, तो आंतरिक व्यास, आंतरिक व्यास आपका डी बराबर हो जाएगा, त्रिज्या का क्या होता है दुगुना, यानी टू are, त्रिज्या का दुगुना होता है तो डी बराबर व्यास हो जाएगा दो गुणे त्रिज्या आपकी है थ्री, अंडर रूट में है उन्नीस है तो तीन दूनी के छः, यानी डी बराबर आपका हो जाएगा तीन दूनी के छः, ये आपका हो जाएगा अंडर रूट में कितना उन्नीस, ठीक है, यानी कि व्यास जो है आपका छः करने में आपका उन्नीस हुआ। उम्मीद होगी फ्रेंड्स ये बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा। और हम लोग जरा ऑप्शन की बात कर लें तो ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आपका नौ का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर नौ का ऑप्शन नंबर क्या है, बी आपका करेक्ट हो रहा है। फ्रेंड्स उम्मीद होगी कि यहाँ तक आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। और हाँ, वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करते जाइए। चलिए बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर दस की तरफ, इसके बाद लेकर चलेंगे आपको जो है कि अंतिम क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर ग्यारह के साथ। तो ये फ्रेंड्स ये रहा, आप लोग जो है कि कॉपी करना चाहते हैं तो कॉपी भी कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं जो है कि क्वेश्चन नंबर जो है कि न के तरफ, ये आपका न रहा ना, न के तरफ नहीं, क्वेश्चन नंबर दस के तरफ बढ़ चलते हैं हम लोग कि क्वेश्चन नंबर जो है कि दस का सोल्यूशन हम लोग कैसे करेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर दस का भी सोल्यूशन, तो यहाँ पर जो है कि हम लोग लेकर चलेंगे प्रश्न नंबर दस को भी और ग्यारह को भी, ठीक है, एक साथ जो है सोल्यूशन कराया गया है, सिर्फ आपको समझना है। देखिए प्रश्न नंबर जो है कि आपका दस का रहा है कि आर सेंटीमीटर अर्ध व्यास वाले ठोस को छीलकर, ठीक है, एक घन बनाया, घन जो है कि बनाना है, इस प्रकार बने बड़े से बड़े घन की भुजा का मान क्या होगा, ठीक है। देखिए बस कुछ नहीं करना है कि जो घन का विकर्ण है वह बराबर जो है गोले के व्यास के क्या होगा, बराबर, यानी कि जो घन का विकर्ण होगा, विकर्ण समझ रहे हैं ना, यानी कि इस कोने से उस कोने तक तिरछा जो कोना होता है आमने सामने कोनों के यदि मिला दिया जाए तो वह घन के विकर्ण का काम करेंगे। तो वह जो घन का विकर्ण होगा बराबर गोले का क्या काम करेगा, व्यास का काम करेगा।
तो घन का विकर्ण होता है एक करने में क्या, एक करने में थ्री होता है और यहाँ से गोले का व्यास आपका टू आर ही है, यानी कि त्रिज्या को दुगुना करते हैं तो आपका व्यास फाइंड होता है। यहाँ से हम लोग ए निकाल देंगे, जहाँ पर ए घन की क्या है, भुजा है, तो ए बराबर हो जाएगा टू आर बटा में कर्ण में क्या, थ्री सेंटीमीटर, यानी कि ये रहा क्या आपका आंसर रहा, यानी कि जो घन की सबसे बड़ी भुजा होगी यानी कि आपका हो जाएगा दो टू आर बटा में क्या, कर्ण में थ्री सेंटीमीटर का जो है घन की सबसे बड़ी भुजा होगी। और हम लोग जो है कि ऑप्शन की बात कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर दस का जो है कि ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट मिल रहा है। क्वेश्चन नंबर दस का जो है कि ऑप्शन नंबर क्या है, बी आपका करेक्ट मिल रहा है, यानी कि टू आर बटा में कर्ण में तीन सेंटीमीटर, ठीक है। उम्मीद होगी ये समझ में आ गया है। चलिए बहुत ही सिंपल है ये तो, एक दो लाइन का है। और प्रश्न नंबर ग्यारह समझ लेते हैं। कह रहे हैं कि एक बेलनाकार बर्तन जिसकी हाइट जो है कि पच्चीस सेमी और व्यास जो है कि आपकी दस सेमी है और जो है कि चौबीस सेमी ऊंचाई तक पानी भरा हुआ है। कह रहे हैं कि तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का एक गोला। देखिए पहले मैं एक जो है कि ग्राफ बना दे रहा हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए इसमें, ठीक है। ये कोई जो है कि आपका बेलन है, इसकी हाइट जो है आप कितनी है, पच्चीस की है। इसमें एक गोला, सॉरी यहाँ से एक गोला डाला जा रहा है इसमें, ठीक है। इसमें कह रहा है कि जो है पच्चीस सेंटीमीटर, यहाँ से सपोज that मान लीजिए कि यहाँ तक, यहाँ तक जो है चौबीस सेंटीमीटर, ये पूरी हाइट यहाँ से यहाँ तक पच्चीस है, लेकिन चौबीस सेंटीमीटर जो है आपका इसमें पानी भरा हुआ है, ठीक है। और इसमें जो है कि एक गोला डाला जा रहा है जिससे, जिसमें जो है गोले की त्रिज्या आपकी दी गई है तीन सेंटीमीटर, एक गोला कितना है, गोला नहीं है गेंद, यानी तीन सेंटीमीटर गोलाकार एक गेंद जो है कि डाला जा रहा है। तो ये कह रहा है कि गेंद इसमें गिराई गई है तो बर्तन में से पानी जो बाहर निकलेगा, पानी निकलेगा होगा, कितना पानी आपका जो है कि बाहर आपका होगा। तो कुछ नहीं करना है, गोले के आयतन में से यानी गेंद के आयतन में से हम लोग खाली का आयतन जो है कि घटा देंगे, पता चलेगा कि जो आपका बर्तन से खाली जो बाहर होगा पानी, यानी कि जो बर्तन से पानी जो बाहर निकलेगा वह आपका कितना होगा। तो देखिए यहाँ पर बस फार्मूला मैं रख दिया हूँ, यानी कि बर्तन से पानी जो बाहर निकलेगा वह होगा बराबर गेंद के आयतन और माइनस क्या, खाली बर्तन का आयतन। अब देखिए खाली बर्तन का आयतन का आयतन का मतलब क्या, ये इतना भरा हुआ है तो ये आपका बेलन का काम करेगा कि नहीं, ऊपर वाला हिस्सा बेलन का हुआ, ये 24 तक बड़ा भरा हुआ है तो कितनी ऊंचाई तक पानी खाली है, एक, एक मीटर में है क्या, सेंटीमीटर, यानी कि एक सेंटीमीटर तक जो है कि खाली जो है बेलन कितना है, एक सेंटीमीटर तक जो है खाली बेलन है। तो खाली बेलन का आयतन हम लोग निकालेंगे। इसके बाद क्या, गोले का आयतन, तो यहाँ पर देखिए लिख दिया गया है, यहाँ पर गोले का आयतन चार बटा में तीन पाई आर क्यू होता है माइनस खाली बेलन के आयतन में से, यानी कि पाई आर स्क्वायर एच। लेकिन एच का वैल्यू जो है हम लोग कितना पुट करेंगे, वन, क्योंकि जो हाइट है खाली बेलन का एक है ना, तो ऊंचाई का काम करेगा एक। इसके बाद त्रिज्या आपको पता ही है तीन की है तो तीन यहाँ पर रख दिया गया क्योंकि गेंद के लिए तीन त्रिज्या है। इसके बाद अब यहाँ पर समझिए, जो ये आपका खाली बेलन बचा हुआ है, ये नीचे वाली त्रिज्या आपकी कितने की है, त्रिज्या पांच, त्रिज्या आपका दिया हुआ है दस सेंटीमीटर व्यास, यहाँ से यहाँ तक पूरा ये व्यास कितने का है, दस का है, तो त्रिज्या निकालेंगे तो पाँच की हो जाएगी, तो इसका भी त्रिज्या कितने का, पाँच का, क्योंकि इसका जो व्यास है दोनों का व्यास यानी कि जितनी लंबाई यहाँ पर उतनी लंबाई यहाँ पर, यानी कि यहाँ पर भी दस का होगा तो त्रिज्या कितने की, पाँच की, त्रिज्या पाँच का हो गया स्क्वायर। इसके बाद यहाँ पर सोल्यूशन हम लोग करेंगे, तीन का स्क्वायर तीन गुणे तीन रख दिया गया है, पाँच का स्क्वायर पाँच गुणे पाँच, ठीक है ना, उम्मीद है कि समझ में आ रहा होगा। तीन से तीन कटा देंगे, तीन तीन कहना नौ चौको छत्तीस पाई हुआ, पाँच पच्चीस पच्चीस से कम पच्चीस पाई होगा, छत्तीस पाई में से पच्चीस पाई घटा देंगे तो आपका होगा ग्यारह पाई सेंटीमीटर क्यूब, यानी कि जो बाहर पानी निकलेगा आपका जो है कि ग्यारह पाई जो है सेंटीमीटर क्यूब का जो है कि पानी बाहर निकलेगा। तो उम्मीद होगी समझ में आ गया होगा। और ऑप्शन की हम लोग बात कर लें तो ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो है कि ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट है। ये रहा आपका क्या इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन रहा, और अगली वीडियो में हम लेकर चलेंगे आपको क्वेश्चन नंबर बारह से जो है कि आपका बाईस तक के प्रश्नों का सोल्यूशन करा दिया जाएगा। और अभी तक का वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, और अभी तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएगा, साथ में घंटी को भी दबा दें ताकि जब भी वीडियो अपलोड की जाए आपको समय से नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। चलिए फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।